एक बार व्यापारी व्यापार करने के लिए एक शहर से दूसरे शहर जाता था। बीच में रेगिस्तान का कुछ इलाका पड़ता। वह आदमी एक नेगेटिव सोच वाला इंसान था। हमेशा शिकायत करता रहता कि मेरे पास ये नहीं है, वो नहीं है, इसकी कमी है, उसकी कमी है। एक दिन वह रेगिस्तान से जा रहा था, तभी उसकी पानी की बोतल खाली हो जाती है। उसे बड़ी ज़ोर से प्यास लगती है, लेकिन रेगिस्तान में पानी न मिलने की वजह से बहुत गुस्सा आता है और बोलता है कि कितना ख़राब जगह है, न कोई पेड़ है, ना पानी का रास्ता है, रेगिस्तान पार करना पड़ता है। तभी आसमान की तरफ देखकर कहता है कि भगवान ये कैसी जगह बना दी, अगर मेरे पास बहुत सारा पानी होता, बहुत सारे संसाधन होते तो इस जगह पर हरियाली कर देता, बहुत सारा पेड़ लगा देता। वह आदमी ऊपर देखकर ये सब बातें कह रहा होता है और जैसा लग रहा है कि जैसे ऊपर वाले से जवाब की प्रतीक्षा कर रहा हो कि भगवान कुछ कह दे। अब चमत्कार ये हुआ कि वह जैसे ही नीचे देखा, उसे अपने आंखों के सामने कुआं दिखाई दिया। वह पूरी तरह से घबरा गया क्योंकि उसने कभी पहले रेगिस्तान में कुआं नहीं देखा था। वह कुएं के पास पहुंचा और देखा कि कुआं पूरी तरह से पानी से भरा हुआ है, परंतु वह आदमी नेगेटिव सोच वाला था और हमेशा शिकायत करता रहता। फिर से आसमान की तरफ देखते हुए बोला, भगवान पानी से भरा हुआ कुआं तो दे दिया, लेकिन पानी निकालूंगा कैसे? तो इस बार वह जब नीचे देखा तो फिर से चमत्कार हुआ। उसे कुएं के पास रस्सी और बाल्टी दिखाई दी, लेकिन आदमी फिर से ऊपर देखा और बोला, भगवान अब इस पानी को ले जाऊंगा कैसे? तभी उसको महसूस हुआ महसूस हुआ कि उसके पीछे कोई है। तो उसने पीछे मुड़कर देखा तो एक ऊँट खड़ा हुआ था। वह पूरी तरह से घबरा गया और सोचने लगा कि ये तो सच होने लगा है, मैं तो बातों बातों में कह दिया था मुझे यहाँ हरियाली करनी पड़ेगी और पेड़ लगाने की जिम्मेदारी लेनी पड़ेगी। आदमी को पानी से भरा हुआ कुआं मिल गया, बाल्टी रस्सी मिल गई, पानी को ले जाने के लिए ऊँट भी मिल गया, सब कुछ मिल गया। अब वो आदमी सोच रहा था कि ये तो मैंने बातों बातों में क्या बोल दिया, बहुत गड़बड़ हो गई। अब वह तेज़ी से दौड़कर भागने लगा। वह भागता जा रहा था उस जिम्मेदारी से। तभी एक कागज़ उड़ते हुए आया और उसके शरीर से चिपक गया। उसने जब उस कागज़ को देखा तो उस पर लिखा हुआ था कि मैंने तुम्हें पानी दिया, कुआं दिया, रस्सी और बाल्टी दिया, पानी को ले जाने के लिए साधन भी दिया, फिर क्यों भाग रहे हो? उस आदमी को लगा कि मेरे साथ पता नहीं क्या हो रहा है। वह दौड़ते दौड़ते रेगिस्तान को पार कर गया, लेकिन उस रेगिस्तान को हरा भरा नहीं बनाया। यह कहानी हमें सिखाती कि हम बहुत सारे लोग ये कहते हैं कि बड़े स्कूल में नहीं पढ़ा लिया, बड़े कॉलेज में चला गया होता तो ये कर लेता, अगर मेरे पास बहुत सा पैसा होता तो ये कर लेता। अपनी जिम्मेदारी से बचकर भाग रहे होते हैं। ये कहानी हमें सिखाती है कि लाइफ में हम जो कुछ भी कर रहे हैं, सौ परसेंट जिम्मेदारी हमारी है कि उस काम को बिना किसी शिकायत के पूरा करें।